Hello student, my name is Manish. आज मैं बात करने वाला हूँ मध्य प्रदेश बोर्ड परीक्षा 2021 के रिजल्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। बोनस अंक किस आधार पर मिलने वाला है, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। तो सारा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। तो स्टूडेंट से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं। कक्षा बारहवीं बोर्ड परीक्षा एमपी बोर्ड के रिजल्ट का अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है। मूल्यांकन किस तरह से होने वाला है किसी को अभी पता नहीं है। सोर्सेज से लगातार अपडेट मिलते जा रहा है, उसी के आधार पर आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। मध्य प्रदेश कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को रद्द हुए एक महीने का समय हो चुका है, लेकिन इनके फार्मूला क्यों तैयार नहीं हो पा रहा है स्टूडेंट को जानना बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि कक्षा दसवीं में छः सब्जेक्ट होते हैं, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, छः सब्जेक्ट होते हैं। जबकि बारहवीं में बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, आर्ट्स संकाय होते हैं, कला संकाय होते हैं, वाणिज्य संकाय होता है, आपका बायोलॉजी होता है, आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स, इन सब की स्टडीज़ करते हैं। तो इन सब्जेक्ट को मैपिंग कर पाना बहुत ही मुश्किल हो रहा है, क्योंकि दसवीं में आप अकाउंटेंसी नहीं पढ़ते हैं, ना तो बिजनेस स्टडीज़ की आप पढ़ाई करते हैं, तो इनका रिजल्ट बनाने में बहुत ही मुसीबत हो रहा है, इनका मैपिंग करना बहुत ही मुश्किल टास्क हो रहा है। तो इसके लिए भी कुछ नियम लागू किया जाएगा और उसी के आधार पर रिजल्ट को जारी किया जाएगा। बाकी सब्जेक्ट के लिए कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। विज्ञान समूह का सब्जेक्ट वहाँ पर होता है। विज्ञान जो सब्जेक्ट है वो तीन सब्जेक्ट को कंसिडर कर सकता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी को। जबकि मैथ्स का अपना एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट होता है। वैसे ही आपका जो आर्ट्स संकाय होते हैं वहाँ पर भूगोल, हिस्ट्री और ज्योग्राफी की स्टडी करते हैं, तो उनका भी रिजल्ट बनाना बहुत ही मुश्किल टास्क नहीं होगा। कॉमर्स ग्रुप में सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का वहाँ पर पढ़ने को मिलता है, वो है इकोनॉमिक्स। वो भी मीडियम लेवल पर बहुत ही कम ही उनके क्वेश्चंस को पूछा जाता है, तो इसलिए रिजल्ट को बना पाना अभी मुश्किल हो रहा है। लेकिन इसके लिए भी फार्मूला तैयार कर लिया गया है, इनके रिजल्ट किस तरह से तैयार होगा सारा चीज़ मेंशन कर दिया गया है।
जो कॉमर्स सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं जो स्टूडेंट, उनका एवरेज मार्किंग के आधार पर उनको नंबर दिया जाएगा। जो भी सब्जेक्ट होते हैं कक्षा दसवीं में, ऑल सब्जेक्ट से मैपिंग किया जाएगा और उनके एवरेज के आधार पर उनके जितने भी परसेंट दसवीं के ऐड होने वाले हैं, इसी आधार पर उनको नंबर्स मिलने वाले हैं। बाकी जो विज्ञान संकाय है या आर्ट्स संकाय है, उनको जो भी सब्जेक्ट है उसके आधार पर मैपिंग करके अंक दिया जाएगा। और स्टूडेंट को बोनस अंक कैसे मिलेगा इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो बोनस अंक उन स्टूडेंट को मिलेंगे जिन्होंने कक्षा दसवीं में मोर देन 70% स्कोर किए, यानी कि उन्होंने 70 से अधिक फीसदी अंक प्राप्त किए हैं, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से किए हों, चाहे आपका मैथ्स, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, किसी भी सब्जेक्ट से किए हो, आपका जो भी दसवीं में सत्तर से अधिक अंक लाए हैं तो उनको पाँच से दस प्रतिशत बोनस अंक दिया जाएगा और इसी के आधार पर रिजल्ट को जारी किया जाएगा। तो उन स्टूडेंट के लिए बेनिफिट्स है जिन्होंने क्लास टेंथ में मोर देन सेवेंटी परसेंट स्कोर किए हैं और यहाँ पर 2019 में जो स्कोर किए उसी के आधार पर किया जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ पर ये चीज़ों को कंसिडर नहीं किया गया है कि एमपी बोर्ड या फिर सीबीएसई बोर्ड, कोई ऐसे स्टूडेंट भी होंगे जिन्होंने सीबीएसई बोर्ड से एमपी बोर्ड में गए होंगे, तो उनके लिए भी यही रूल्स, यही क्राइटेरियास लागू होने वाले। कक्षा दसवीं में अगर वो सेवेंटी परसेंट से मोर देन स्कोर किए हैं तो उनके जो रिजल्ट होगा उसमें दस फीसदी बोनस अंक दिया जाएगा। और ये रिज़ल्ट जैसे ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 28 तारीख को एक प्रेजेंटेशन करने वाले हैं, वहां पर इन सभी चीज़ों को कंसिडर किया जाएगा और फार्मूला लगभग तैयार कर लिया गया है और इसी के आधार पर रिज़ल्ट को जारी करने का काम चल रहा है। सारा चीज़ दसवीं में मिले अंकों पर बोनस अंक देकर बनेगा दसवीं के बारहवीं का रिजल्ट। तो दस बारहवीं के इंटरनल एग्जामिनेशन को भी कंसिडर किया जाएगा और दसवीं के भी रिजल्ट के मार्क्स को कंसिडर किया जाएगा। प्राइवेट स्टूडेंट को भी कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि उन्होंने भी दसवीं के एग्जामिनेशन में अच्छे स्कोर किए होंगे, डिसेंट स्कोर किए होंगे, उनको भी बोनस अंक दिया जाएगा। तो ये सभी के लिए अप्लाई होगा। तो thanks for watching video, please support and thank you.